Audio Jungle.
जय श्री राम मित्रों, dictation स्टार्ट। अपीलार्थी अन्य किसी मामले में विद्वान अपर सेशन न्यायाधीश कौमा त्वरित न्यायालय संख्या दो कौमा जयपुर द्वारा दोष सिद्ध और दंडादिष्ट किए जाने पर आजीवन कारावास भोग रहा था और तारीख 18 दिसंबर कौमा 2010 को अर्थात घटना वाले दिन केंद्रीय कारागार कौमा जोधपुर में अभिरक्षा में था कौमा अपराह्न लगभग छः बजे रोजाना की भांति कैदियों को बैरक में पहुंचाया जा रहा था और इसका सर्वेक्षण श्री अशोक उपाध्याय कौमा कार्यकारी अधीक्षक कौमा केंद्रीय कारागार जोधपुर तथा श्री भरत भूषण भट्ट कोष्टक जेलर कोष्टक कौमा ओम प्रकाश कोष्टक सहायक जेलर कोष्टक कौमा जोराराम कोष्टक जेल डैश गार्ड कोष्टक कौमा गोवर्धन लाल मीणा कोष्टक कार्यकारी प्रधान गार्ड कोष्टक और अन्य ड्यूटी डैश गार्डों द्वारा किया जा रहा था। विराम। श्री अशोक उपाध्याय और श्री भरत भूषण भट्ट जेल के रसोई के निकट के फव्वारे के बराबर में रखी कुर्सियों पर बैठे हुए थे विराम। उस समय अपराह्न लगभग छः पंद्रह बजे थे विराम। बैरक संख्या दो कौमा तीन कौमा चार कौमा पाँच कौमा छः कौमा सात और ग्यारह के कैदियों को अपने डैश अपने कक्ष में भेज दिया गया था विराम। बैरक संख्या आठ ए के कैदियों की गिनती की जा रही थी और उन्हें उनके बैरक में भेजा जा रहा था विराम। यह अभिकथन किया गया है कि उस समय अचानक इस मामले में के अपीलार्थी जिसे बैरक संख्या नौ दी गई थी कौमा चिल्लाता हुआ आया और बैरक संख्या चार की ओर से भागता हुआ भरत भूषण भट्ट कोष्टक जेलर कोष्टक की ओर दौड़ा और उस समय जेलर भरत भूषण भट्ट फव्वारे के निकट बैठे हुए थे और अपीलार्थी ने चाकू से पीछे की ओर से उनकी गर्दन पर वार किया विराम। भरत भूषण भट्ट की गर्दन से रक्त बहने लगा और उनके कपड़े रक्त से लथपथ हो गए विराम। इस नृशंस हमले को देखकर अशोक उपाध्याय ने चीख डैश पुकार की जिस पर सहायक जेलर श्री ओम प्रकाश और जेल डैश गार्ड जोरा राम कॉमा गोवर्धन लाल कॉमा भगवान राम और योगेश कुमार दौड़ कर वहां पहुंचे विराम। हमला करने वाला बंदी नरेंद्र सिंह उर्फ मुकेश उर्फ भूरा बैरक संख्या नौ की ओर दौड़ा विराम। श्री अशोक उपाध्याय सहित जेल डैश स्टाफ ने भरत भूषण भट्ट को उठाकर जेल के मुख्य द्वार पर लाए और उन्हें महात्मा गांधी अस्पताल कॉमा जोधपुर की आपातकालीन यूनिट के लिए जेल एम्बुलेंस द्वारा भेज दिया विराम। उपचार के दौरान श्री भरत भूषण भट्ट की मृत्यु हो गई विराम। दोष सिद्ध नरेंद्र सिंह को श्री भरत भूषण भट्ट द्वारा कई बार उसे समनुदेशित कार्य पूरा न करने और जेल कारखाने न जाने के कारण चेतावनी दी गई थी और इस प्रकार अपीलार्थी नरेंद्र सिंह के मन में श्री भरत भूषण भट्ट के प्रति दुर्भावना पैदा हो गई थी विराम। अपीलार्थी प्रायः।
यह कहा करता था कि वह उत्तर प्रदेश का जाट है और वह जेल की नौकरी नहीं कर सकता क्योंकि इससे उसका अपमान होता है विराम। इस कारण श्री भरत भूषण भट्ट और नरेंद्र सिंह के बीच कई बार झड़प हुई थी विराम। श्री अशोक उपाध्याय कोष्टक अभिसा एक कोष्टक ने पुलिस थाना रातानाडा के भार साधक अधिकारी कॉमा जो घटनास्थल कोष्टक केंद्रीय कारागार कॉमा जोधपुर कोष्टक पर पहुँचे थे कॉमा के समक्ष अपराह्न आठ तीस बजे उपरोक्त अभिकथनों के साथ टाइप की हुई रिपोर्ट कोष्टक प्रदर्श पी डैश एक कोष्टक प्रस्तुत की विराम। स्टॉप। धन्यवाद।
Audio Jungle.